नमस्कार सभी भैया, आज हम आठ दस जो विद्युत धारा पढ़ रहे थे उसका दूसरा टॉपिक जो एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, विद्युत विभव एवं विभवांतर के बारे में पढ़ेंगे। विद्युत विभव और विभवांतर क्या है? <clears throat> पहले हम पढ़ते हैं विद्युत विभव के बारे में कुछ बातें या विभवांतर के बारे में कि विद्युत विभव आवेशित वस्तु के विद्युत प्रवाह की दिशा को बताता है कि जो वो दो वस्तुएँ होती हैं, जिस वस्तु का विद्युत विभव अधिक होता है दूसरी वस्तु का विद्युत विभव कम होता है, तो उच्च विभव से निम्न विभव की ओर ही विद्युत धारा का प्रवाह होता है हमेशा। यदि दो वस्तुओं का विभव समान हो और यदि उनके विभव का अंतर जिसे हम बोलते हैं विभवांतर, तो वो जो विभवांतर है यदि उसका मान शून्य हो तो आवेश या जो धारा है उसका प्रवाह नहीं होता। धारा या आवेश का प्रवाह तभी होता है जब दो एक दूसरे के संपर्क में आने वाली वस्तुएँ यदि उनके विभव का अंतर कुछ हो, चाहे वो कितना भी हो, शून्य नहीं होना चाहिए, तभी विद्युत का प्रवाह होगा, अन्यथा विद्युत का प्रवाह नहीं होगा। अब हम बात करते हैं विभवांतर की। विभवांतर क्या है? जैसे ये कोई प्रतिरोधक कह दें चाहे चालक कह दें, ये चालक के दो बिंदु है, एक बिंदु ए और दूसरा बिंदु बी। एक कोई आवेश है क्यू, क्यू आवेश को इस बिंदु ए से बी बिंदु तक ले जाने में, अब हमें पता है कि किसी भी वस्तु को एक स्थान से दूसरी स्थान तक ले जाने में कार्य करना पड़ता है, तो यहाँ वही उसी बात की, उसी अवधारणा का उपयोग करते हुए हम बात करते हैं कि जैसे ये कोई क्यू आवेश है, इस क्यू आवेश को बिंदु ए से बिंदु बी तक ले जाना है, यहाँ से लेकर इस बिंदु बी तक ले जाना है। यहाँ तक ले जाने में जो कार्य किया जाएगा, तो आवेश है, आवेश को, आवेश क्यू को बिंदु ए से बी तक ले जाने में जो कार्य किया जाएगा वो कार्य ही क्या कहलाता है, विभवांतर कहलाता है। तो विभवांतर की परिभाषा क्या होगी कि किसी विद्युत परिपथ में एकांक धनावेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य विभवांतर कहलाता है। ये क्यू आवेश है, इसको ए से बी तक ले जाना है, इस बी तक ले जाने में जो कार्य है डब्लू किया जाता है, तो, तो उसे हम विभवांतर कहते हैं। तो विभवांतर बराबर, विभवांतर याद करने का सूत्र क्या होता है, विभवांतर बराबर होता है किया गया कार्य बटा आवेश। तो विभवांतर को व्यक्त करते हैं वी से, कार्य को व्यक्त करते हैं डब्लू से और आवेश को व्यक्त करते हैं क्यू से। तो विभवांतर का सूत्र क्या होगा? V बराबर डब्लू बटा क्यू। अब हम बात करते हैं कि विभवांतर की परिभाषा हो गई, विभवांतर का सूत्र हो गया। हम विभवांतर के मात्रक की इकाई की बात करते हैं कि विभवांतर का मात्रक क्या होता है, इकाई क्या होता है। इसका सूत्र होता है V बराबर डब्लू बटा क्यू। डब्लू यहाँ पे है कार्य, कार्य का मात्रक होता है जूल, और आवेश, आवेश का मात्रक होता है कुलाम। तो जूल बटा कुलाम, तो उसका मात्रक क्या हो गया? विभवांतर का मात्रक एक तो होता है जूल बटा कुलाम जो इसके सूत्र के अनुसार है। <clears throat> दूसरा इसका मात्रक होता है वोल्ट, जिसे वी से व्यक्त करते हैं। वोल्ट को किससे व्यक्त करते हैं? वी से। इसका मात्रक वोल्ट क्यों रखा गया? क्योंकि एक वैज्ञानिक थे अलेसांद्रो वोल्टा, उनके सम्मान में इसका मात्रक रखा गया वोल्ट। तो ये हो गई मात्रक की बात कि मात्रक है वो विभवांतर का जूल प्रति गुलाम भी होता है और वोल्ट भी होता है। अब एक प्रश्न आता है परीक्षा में कि एक वोल्ट को परिभाषित कीजिए, जैसे हमने पीछे पढ़ा था विद्युत धारा वाले चैप्टर में कि एक एम्पियर को परिभाषित कीजिए, वैसे ही होता है एक वोल्ट को परिभाषित कीजिए। तो एक वोल्ट बराबर होता है एक जूल बट्टा एक कुलाम। तो वी हमें अपनी पढ़ा कि सूत्र जो होता है वी बराबर होता है जूल बट्टी कुलाम। तो यदि हम कोई भी चालक है, ये चालक का ए सिरा है, ये बी सिरा है, इस चालक के ए सिरे से यदि एक कुलाम आवेश को ए से बी तक ले जाएं और उस दौरान यदि किया गया कार्य है, जो कार्य है वो जूल है, आवेश है उसका मान है एक कुलाम। एक कुलाम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में यदि किया गया कार्य एक जूल है तो विभवांतर का मान कितना होगा? एक वोल्ट होगा। तो विभवांतर है उसका मान होगा एक वोल्ट। तो एक कुलाम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु, एक परिपथ में एक कुलाम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य यदि एक जूल हो तो विभवांतर का मान एक वोल्ट होगा। ये एक वोल्ट की क्या हो गई? परिभाषा। तो परिभाषा याद करने का तरीका यही है कि एक कुलाम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में यदि एक जूल कार्य किया जाता है तो विभवांतर का मान एक वोल्ट होता है। तो ये तो बात होगी विभवांतर की। अब हम बात करते हैं विद्युत विभव। वैसे यदि देखा जाए तो विभवांतर और विद्युत विभव दोनों एक ही चीज़ होती है, बस थोड़ी सी परिभाषा का अंतर होता है। इसकी परिभाषा में क्या होता है, अभी हमने विभवांतर पढ़ा, अब विभव पढ़ते हैं कि जैसे कि ये एक बिंदु है और एक कोई आवेश है क्यू, उस आवेश क्यू को अनंत से, कहाँ से? अनंत से, मतलब जिसकी दूरी निश्चित नहीं, अनंत से हम किसी भी विद्युत परिपथ में किसी निश्चित बिंदु तक लाते हैं। इस क्यू आवेश को हम ए बिंदु तक यहाँ पे लाना है, अनंत से ला रहे हैं, अनंत से ए बिंदु तक या किसी निश्चित बिंदु तक। ए बिंदु यहाँ पे निश्चित बिंदु है, आवेश क्यू है वो अनंत पर है, तो अनंत से किसी आवेश को एक निश्चित बिंदु तक विद्युत परिपथ में लाने में किया गया कार्य क्या कहलाता है? विद्युत विभव। उसमें एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाते थे, इसमें अनंत से एकांक धनावेश को एक निश्चित बिंदु तक विद्युत परिपथ में लाना है, उसे बोलते हैं विद्युत विभव। तो किसी एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत परिपथ के एक विद्युत परिपथ में एक निश्चित बिंदु तक जो लाने में, यानी क्यू आवेश को अनंत से हम एक निश्चित बिंदु तक ला रहे हैं, उस लाने में जो कार्य किया जाता है वो कार्य क्या कहलाता है? विद्युत विभव कहलाता है। और कोई भी आवेश जो होता है उस पे अनंत पर जो उसका विद्युत विभव का मान होता है वो हमेशा क्या होता है? शून्य होता है। तो इसलिए इसका सूत्र जो होता है वही विद्युत विभव और विद्युत विभवांतर का ज्ञात करने का सूत्र दोनों सेम होते हैं। तो अनंत से विद्युत विभव को इसमें लाने में तो V बराबर इसका सूत्र भी वही होगा जो विभवांतर का है, W बट्टा क्यू, विभवांतर बराबर कार्य बट्टा आवेश। अब है विभवांतर मापने का यंत्र। जैसे विद्युत धारा मापने का यंत्र हमने पढ़ा था, विद्युत धारा मापने का यंत्र एमीटर होता है, वैसे विभवांतर मापने का यंत्र है वो वोल्ट मीटर होता है। वोल्ट हमने एमीटर का प्रतिरोध पढ़ा था, वो शून्य होता है, और वोल्ट मीटर अलग अलग प्रतिरोध होता है, शून्य से लेकर अनंत तक अलग अलग प्रतिरोध के विभवांतर वोल्ट मीटर आते हैं। तो जैसे उसका प्रतिरोध होता है वो शून्य से अनंत तक होता है। जो वोल्ट मीटर होता है उसका परि उसे हमेशा परिपथ में समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। अभी इस चैप्टर में आगे पढ़ेंगे हम समांतर क्रम श्रेणी क्रम क्या होते हैं। तो हमेशा पहले तो हमें ये याद रखना कि वोल्ट मीटर हमेशा परिपथ में समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, और जो विद्युत धारा मापने का यंत्र एमीटर होता है वह परिपथ में हमेशा श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। तो ये दोनों प्रश्न आपको याद रखने हैं। ये इस, इन दोनों चैप्टर जो हमने पढ़े हैं इनमें से हमेशा छोटे छोटे प्रश्न आते हैं, बड़ा ज़्यादा प्रश्न नहीं आता, एक नंबर का प्रश्न आता है। अब हम बात करते हैं विद्युत विभवांतर से संबंधित, जैसे आंकिक प्रश्न भी आता है एक नंबर का, कि जैसे 10 वोल्ट विभवांतर हमें क्या दिया हुआ है, 10 वोल्ट विभवांतर, विभवांतर मतलब V का मान दिया हुआ है हमें 10 वोल्ट, V का मान हमें 10 वोल्ट दिया हुआ है। दो बिंदुओं के बीच 3 कुलाम आवेश को, आवेश Q का मान दिया हुआ है 3 कुलाम, ले जाने में किया गया कार्य W का मान हमें याद करना है, कार्य का मान हमें ज्ञात करना है। अभी हमने सूत्र पढ़ा ऊपर, V बराबर होता है W बटा Q, तो वही सूत्र V बराबर W बटा Q, तो V विभवांतर हो गया, कार्य W हो गया, आवेश Q हो गया। हमें निकालना मान क्या है W का, तो Q को इधर ले आएंगे तो W बराबर हो जाएगा V गुणा Q। इसमें मान रखेंगे तो W बराबर आ जाएगा, V का मान कितना है 10 वोल्ट, गुणा क्यू का मान कितना है तीस, तो डब्लू बराबर दस दिए तीस, तो कार्य का मान आ जाएगा तीस जूल। तो ये आज हमने एक चैप्टर किया है विद्युत विभव और विभवांतर, कि विद्युत विभव क्या होता है, विभवांतर क्या होते हैं, और इनसे संबंधित चैप्टर और एक अंकी प्रश्न भी किया है। तो ये चैप्टर आपको ध्यान रखना है, इसको नोट भी कर लेना है और याद भी करना है, अपने नोटबुक में नोट भी कर लेना, और पिछला टॉपिक है वो भी आपको जो दिखाया गया है वो भी नोट कर लेना। और घर में रहें, सेफ रहें। धन्यवाद।